कोरोना वायरस संक्रमण को फैलने से रोकने के लिए, अब कोरोना वायरस का जो चल रहा है इन्फेक्शन, उसको रोकने के लिए सरकार ने देश में लॉकडाउन तो किया है और इस आर्थिक मंदी और लॉकडाउन में देश के कॉरपोरेट जगत को खासा नुकसान पहुँचा है, काफ़ी नुकसान पहुँचाया है। कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने देश के कॉरपोरेट की मौजूदा हालत को लेकर चिंता जाहिर करते हुए कहा है कि जो आर्थिक मंदी चल रही है उसमें भारतीय कॉरपोरेट कंपनियाँ काफ़ी कमज़ोर हुई हैं। इसी वजह से कंपनियाँ टेक ओवर यानी अधिग्रहण के लिए आसान निशाना बन सकती हैं कि जो जो हमारे यहाँ के कॉरपोरेट एंटिटीज़ हैं जो कमज़ोर होती जा रही हैं वो टेक ओवर का टारगेट बन सकती हैं। उसे कोई भी टेक ओवर कर सकता है, बाहर के लोग भी कर सकते हैं और भी कोई कर सकता है। सरकार को राष्ट्रीय संकट की इस घड़ी में विदेशी कंपनियों को किसी भी भारतीय कंपनी का कंट्रोल अपने हाथ में लेने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। आपको बता दें, इससे पहले बीती उनतीस मार्च को भी राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री मोदी को चिट्ठी लिखकर कहा था, हमें दूसरे देशों की लॉकडाउन रणनीति से अलग कदम उठाने चाहिए। हमारे देश में दिहाड़ी पर काम करने वाले गरीब लोगों की संख्या ज़्यादा है, तादाद ज़्यादा है। पूरी तरह से इस बंदी के कारण कोरोना से होने वाली मौतों की तादाद और भी बढ़ जाएगी। राहुल गांधी ने बीती 12 फरवरी को भी मोदी सरकार को चेताते हुए कहा था कि कोरोना हमारे लोगों और अर्थव्यवस्था के लिए बेहद गंभीर खतरा है। जैसा हम पहले भी कह चुके हैं कि ये दो फ्रंट पर है। ये एक तो स्वास्थ्य, हेल्थ, सेहत की बीमारी से कैसे निपटा जाए, दूसरा अर्थव्यवस्था को अपने पाँव पर कैसे खड़ा किया जाए। मेरे साथ हैं प्रोफेसर रवि श्रीवास्तव। बहुत शुक्रिया सर अपना समय देने के लिए। मेरे पास सवाल ये है आपके लिए कि राहुल गांधी की इस चिंता से आप कितना इत्तेफाक रखते हैं और ये दो फ्रंट पे जो जंग लड़ी जा रही है इसकी तैयारियों से आप कितने संतुष्ट हैं?
जो आपका पहला सवाल है कि जो राहुल गांधी जी ने टेक ओवर्स की बात कही है, तो आप इस पृष्ठभूमि में भी इसको देखें कि पिछले कई महीनों से, इनफैक्ट मैं कहूँगा कुछ साल से, केंद्र सरकार ने काफ़ी छूट दी है विदेशी पूंजी को यहाँ पर आने की और मेजॉरिटी स्टेक ग्रहण करने की। आपको मालूम है कि अमेरिकी प्रेसिडेंट ट्रंप जी के आने के पहले भी इस तरह की छूट दी गई और कई सेक्टर्स में बराबर केंद्र सरकार छूट देती जा रही है, चाहे वो एविएशन हो, चाहे चाहे वो इंश्योरेंस का सेक्टर हो। और इस इसलिए ये आज ये मैं समझता हूँ कि इसको अलग से देखना पता नहीं कितना संभव हो पाएगा। HDFC में जो चाइनीज सेंट्रल बैंक ने इस समय निवेश किया है, मैं समझता हूँ कि उनकी चेतावनी हमें इस रूप में देना चाहिए, देखना चाहिए कि संकट में क्योंकि हमारी ढेर सारी कंपनियाँ कमज़ोर स्थिति में हो गई हैं या होने जा रही हैं, तो अधिग्रहण किस रूप में होता है और अगर होता है तो क्या इसमें विदेशी हस्तक्षेप जो ज़्यादा संवेदनशील क्षेत्र हैं उनमें बढ़ता है, जैसे बैंकिंग है या इस तरह के क्षेत्र हैं, इसको ध्यान से ज़रूर देखने की ज़रूरत है।
जी।
लेकिन मैं सिर्फ ये कहना चाहता हूँ कि उदन, जो नव उदारीकरण की जो नीति केंद्र सरकार की रही है, उसके तहत विदेशी पूंजी को वो बराबर ज़्यादा उदार बनाते रहे, उसके प्रति उनका रवैया काफ़ी दिनों से काफ़ी ज़्यादा उदार रहा है। तो इस पृष्ठभूमि में हमें इसको देखना पड़ेगा।
जी। जी।
दूसरा आपका जो प्रश्न था कि और जी हाँ, आप जो दूसरा आपका प्रश्न था कि कितन हाँ
जी, हम आपको बता दें। जी, दूसरे सवाल को आप अभी बाद में जवाब दे दीजिए।
जी।
जी, आपको बता दें कि राहुल गांधी ने देश के कॉरपोरेट को लेकर चिंता इसलिए जाहिर की क्योंकि जैसा अभी प्रोफेसर श्रीवास्तव बता रहे थे, चीन के पीपुल्स बैंक ऑफ चाइना यानी पीबीओसी ने भारत की सबसे बड़ी housing finance company housing development finance corporation यानी HDFC में एक फीसद हिस्सेदारी ली है। एक फीसद। चीन के इस केंद्रीय बैंक ने मार्च तिमाही में, मार्च की तिमाही में HDFC के करीब 1.75 करोड़ शेयरों का अधिग्रहण किया है, एक्वायर किया है। ये एक्सचेंज जनवरी से मार्च सन 2020 के बीच हुआ है, इसी साल। चीन के बैंक ने HDFC के शेयर ऐसे समय में खरीदे हैं जब कोरोना के कारण HDFC के शेयरों में बीते एक महीने में 25% से ज़्यादा गिरावट दर्ज की गई है। आपको बता दें कि HDFC bank और housing development finance corporation limited अलग-अलग कंपनियां हैं। HDFC में शेयर खरीदने के माने ये नहीं कि HDFC bank में किसी ने हिस्सेदारी खरीदी है या हाउसिंग फाइनेंस में खरीदी है। HDFC में मार्च 2019 तक भी, 19 तक भी पीबीओसी की 0.8 फीसद हिस्सेदारी थी। इसका मतलब ये है कि एक साल में चीन के बैंक की HDFC में हिस्सेदारी 0.21 फीसद बढ़ी है और अगर 7 या 8% हो जाए तब उसके डायरेक्टर भी नियुक्त किए जा सकते हैं। आपको ये भी बता दें कि HDFC में पहले से ही, जैसे प्रोफेसर श्रीवास्तव बता रहे हैं, और कंपनियों की तरह कई विदेशी कंपनियों की संस्थाओं की इसमें ज़्यादा हिस्सेदारी है। मेरा दूसरा सवाल आपसे ये है प्रोफेसर श्रीवास्तव, चाइना के बैंक हम्म, यानी एक विदेशी निवेशक ने देश की देश की सबसे बड़ी हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में एक फीसद हिस्सेदारी ले ली है।
हम्म।
मेरे आपसे सवाल ये है कि हमारी सरकार, रेगुलेटर को क्या ये दिख गया था? अगर दिख गया था उनकी रजामंदी से हुआ, अगर नहीं दिखा था तो वो क्या कर रहे थे?
अ, मैं तथ्यों के बारे में विशेष रूप से ज़्यादा कुछ नहीं कह सकूँगा, लेकिन मुझे ये ज़रूर लगता है कि HDFC ने, क्योंकि ये विदेशी विनियोग था और संस्थागत विनियोग था, तो HDFC ने ज़रूर हाउसिंग HDFC ने ज़रूर सेबी को इसकी इत्तला दी होगी और सेबी ने इसका संज्ञान ज़रूर लिया होगा। इस समय जैसा कि आपने खुद बताया, शेयर्स अभी एक प्रतिशत से थोड़े ज़्यादा शेयर्स चाइनीज सेंट्रल बैंक ने इस समय एक्वायर किए हैं और इसका संज्ञान लेने के बाद सेबी अपने नियमों के तहत ही इस पर कार्य कर सकती है। लेकिन जैसा मैंने कहा, इस समय ये राहुल गांधी जी का जी जो चेतावनी है, इसको हमको सामान्य संदर्भ में देखना ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि वो जिस ओर इशारा कर रहे हैं कि इस कमजोरी की स्थिति में अधिग्रहण के बारे में हमें सचेत होना चाहिए और सरकार को भी सचेत कर रहे हैं कि उसकी जो नव उदारीकरण की नीति है उसके बावजूद भी सरकार को विदेशी अधिग्रहण के प्रति सचेत रहना चाहिए।
अब मेरा वो सवाल वापस आता है कि दो किस्म की जंग है, दो फ्रंट पर, एक बीमारी से जंग है, एक अर्थव्यवस्था को खड़ा करने की जंग है। इससे जो सरकार कर रही है कितना संतुष्ट हैं आप?
देखिए, जहाँ तक बीमारी से लड़ने का सवाल है, वो सरकार ये कह रही है कि इस लॉकडाउन की वजह से कुछ कम, कम, कमी आई है, इन्फेक्शन की रेट में कमी आई है, लेकिन आने वाले दिनों में ही हम देख पाएंगे कि कितनी ये नीति सफल हुई है। अभी तो जैसा कि आप जानते हैं कि लॉकडाउन संभवतः कम से कम दो हफ्ते और एक्सटेंड किया जाएगा, लेकिन मैं एक अर्थशास्त्री होने के नाते ये जानता हूं कि इस लॉकडाउन से जो लोगों की आजीविका पर लॉकडाउन हुआ है, उसका बहुत गंभीर परिणाम देश में गरीबों के ऊपर और जो लोग आजीविका एक दैनिक तौर पर जो आजीविका जिनकी होती है, उनके ऊपर आघात पहुंचा है। और इस समय देश के सामने एक बहुत बड़ी समस्या भूख और भुखमरी के रूप में आ रही है। अलग-अलग जगहों से जो खबरें आ रही हैं वो बहुत गंभीर हैं और आने वाले दिनों में लॉकडाउन के बढ़ने के बाद ये ये हो सकता है कि जो परिस्थिति है वो बहुत ज़्यादा गंभीर हो जाए। केंद्र सरकार ने जिन फैसलों को अब तक, जिन फैसलों की अब तक बात की है वो पर्याप्त नहीं है।
जी। जी।
हालांकि केंद्र और राज्य कुछ कदम उठा रहे हैं, लेकिन मैं इस बात को जोर देके कहना चाहता हूं कि जिस तरह से केंद्र सरकार को खुले तौर पर सामने आना चाहिए था लोगों की आजीविका को, को कंपनसेट करने के लिए, वो पर्याप्त रूप से नहीं हुआ है।
जी जी, मैं आगे बढ़ता हूं। लॉकडाउन के कारण देश में आर्थिक गतिविधियों पर ब्रेक लग गया है। हवाई उड़ानें बंद हैं, रेल बंद हैं, बसें बंद हैं, कंपनियों पर ताले लगे हुए हैं, प्रोडक्शन नहीं हो रहा है। लॉकडाउन के कारण फ्यूल कंजम्पशन में पिछले साल के मुकाबले अप्रैल में करीब साठ फीसद की कमी आई है। वहीं वर्ल्ड बैंक ने कहा कि साल 2019-2020 में भारतीय अर्थव्यवस्था की आर्थिक विकास दर घटकर पाँच फीसद रह जाएगी। इतना ही नहीं, 2020-2021 में आर्थिक विकास दर में भारी गिरावट आएगी और ये सिर्फ 2.8 फीसद रह जाएगी। ये उसे अगले साल की बात हो रही है।
आईएमएफ भी भारत की आर्थिक विकास दर के अनुमान को घटा चुका है। फिच रेटिंग्स ने भी मौजूदा वित्त वर्ष के लिए भारत की ग्रोथ रेट के अनुमान को 30 साल के निचले स्तर पर दो फ़ीसद कर दिया है। पहले ये अनुमान 5.1 फ़ीसद था। कोरोना वायरस के संकट से पहले से ही देश के CorporateSector की जीएसटी की जटिलता, एक तो जीएसटी इतना जटिल है उसकी वजह से, उसके अलावा बढ़ते हुए एनपीएस और फिर एनबीएफसी के संकट के चलते हालत ज़रा खस्ता ही थी। कोरोना के कारण अप्रैल में ओवरसीज इन्वेस्टर्स भारतीय बाजार से 9,103 करोड़ रुपए निकालकर सुरक्षित जगहों पर लगा चुके हैं अप्रैल में ही। मेरा आपसे आखिरी सवाल यह है कि आपसे जानना चाहेंगे कि भारत बाजार पर कंपनियों का भरोसा कायम करने के लिए सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? भारत भारत के जो बाजार है उसकी जो कंपनियां हैं उन पर भरोसा कायम करने के लिए सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए और हमारी कंपनियों पर कितना विदेशी कर्ज है? संकट के इस दौर में अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर हम कहाँ खड़े हैं?
तो इस समय जहां तक विदेशी कर्ज का सवाल है, इस समय संभवतः जो संकट है वो ज़्यादा गहरा नहीं है। देशी कर्ज, बैंकों से जो कर्ज कंपनियों ने उठाया हुआ है और इस संकट के बाद जिसको वो पूरा करने में असमर्थ रहेंगे और असमर्थ हैं, वो ज़्यादा गंभीर समस्या है।
जी।
सरकार ने जो कदम उठाए हैं वो अब तक अपर्याप्त हैं।
जी।
आने वाले दिनों में मुख्य रूप से रिजर्व बैंक ने कुछ सीमित कदम उठाए हैं। आने वाले दिनों में हमको ये देखना होगा कि सरकार एक सुनियोजित रणनीति लेकर सामने आ पाती है कि नहीं और उस रणनीति के पीछे एक बड़ी सोच है कि नहीं। अर्थशास्त्री मोटे तौर पर ये कह रहे हैं कि सरकार को कम से कम पाँच से छह फीसदी जीडीपी का खर्च करना पड़ेगा। उसका एक बड़ा अंश रिलीफ के ऊपर जाएगा, आजीविकाओं के संरक्षण की ओर जाएगा और दूसरा एक अंश जाएगा अर्थव्यवस्था को दोबारा एक उसमें एक, एक गति लाने के लिए। वर्ल्ड बैंक ने जो फोरकास्ट दिया है, मैं उसको एक आशावादी फोरकास्ट समझता हूं, क्योंकि अगले कम से कम दो तिमाही तक भारत में डीग्रोथ होने की ज्यादा संभावना।